So hello guys and welcome to the video. तो आपने ओनरशिप रिव्यूज़ तो बहुत सारे देखे होंगे, लेकिन आज हम इस गाड़ी का करने वाले हैं modification का रिव्यू। तो अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है मेरी modification की, वैसे तो आप लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था modification वाली वीडियो पे। तो TATA PUNCH की जो modification की वीडियो है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी डाल दूंगा, तो जाकर ज़रूर देख लीजिए अगर आपने नहीं देखी है तो, क्योंकि उस पर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया था। तो आज हम करने वाले हैं इस गाड़ी का जो है modification का रिव्यू। तो तनिष भाई, आपको इस गाड़ी को मॉडिफाई करवाए हुए I guess छः महीने से ऊपर हो चुका है।
बिल्कुल छः महीने प्लस हो गए।
तो सबसे पहले आप ये बताओ कि सारी चीज़ें इंटैक्ट सही चल रही हैं अभी तक?
भाई चल रही हैं, थोड़ी बहुत दिक्कतें भी आई थी और रिजॉल्व हुई हैं काफ़ी अच्छी तरीके से।
हाँ।
जो भी modification कराई है सारा बताऊंगा क्या क्या रहा।
तो सबसे सबसे पहले तो मैं बता दूं कि जो हमने modification करवाई थी वो है स्काई कार रमेश नगर दिल्ली से हमने करवाई थी।
जी हाँ, राजौरी से लेफ्ट हो गए रमेश नगर, आप गूगल पे देख लेना।
तो बिल्कुल बिल्कुल। तो कैसा आपका रहा, क्या क्या दिक्कतें आई थी, आप एक बार बताओ अब।
आ, मैंने लगभग लगभग इसमें साठ सत्तर हज़ार रुपये का काम कराया था वहाँ से। तो मेरे को पहले सब कुछ सही चल रहा था, जो दिक्कतें आई थी सबसे पहले मेरी दिक्कत आई थी ट्विटर में। मेरी गाड़ी का ट्विटर में इशू बन रहा था, आ, मुझे थोड़ी उसमें ट्रेबल ज़्यादा सुनाई दे रही थी एक स्पेसिफिक ट्विटर में, तो वो दिक्कत आई थी।
हाँ। हम्म।
मैंने जिनसे मैंने काम करवाया स्काई कार में, वहाँ पे भैया से बात करी, तो मैंने कहा भैया ऐसे ऐसे सीन है, तो उन्होंने मेरे को बताया। एंड मतलब मेरी जो ट्विटर थे मेरे को उम्मीद नहीं थी, क्योंकि मैंने थोड़े ना चीप वाले ट्विटर ऑफर मतलब लगवाए थे इसमें। तो मेरी बात उन्होंने सुनी, उन्होंने मेरे को पूरा गाने टेस्ट करवाए एंड मेरे को बाकायदा प्रोडक्ट रिप्लेस करके दिया था। तो जो मेरे को थी कंसर्न कि ये ट्विटर में दिक्कत है ये वो, उन्होंने मेरे को प्रोडक्ट ही रिप्लेस कर दिया। तो मेरी बिल्कुल उसमें बिल्कुल मेरे को सेटिस्फेक्शन रही। और एक चीज़ मेरी थी ई एल वायर, अगर देखिए मैंने एम्बिएंट लाइटिंग लगवा रखी है, तो उसका एक पार्ट ख़राब हो गया था ई एल वायर का, वो भी उन्होंने फिक्स करके दे दिया था।
हम्म। वो भी मतलब फिक्स कर दिया था सेम उसी को।
हाँ जी, फिक्स कर दिया था। बाकी मेरा एक बार फॉग लैम्प की वायरिंग ख़राब हो गई थी, <coughs> मतलब यहाँ ना लाइटली हिल गई थी वायरिंग ना, ज़रा सी यहाँ पे जो भी कनेक्ट होती है रिले से, वो मतलब उसका ना कनेक्शन लूज़ हो गया था। तो मैं गया, मैंने उसकी कनेक्शन री कर वापस टाइट करवाए एंड प्लस मैंने फॉग लैम्प का बटन भी इंस्टॉल करवा लिया था जो मैंने पहले नहीं करवाया था, वो भी इन्होंने कर दिया था। और इसके मुझे कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देने पड़े। सारा काम जो जो दिक्कतें आती थी, बुलगार्ड वगैरह में भी मेरी दिक्कत आई थी, वो लूज़ होता रहता था।
हाँ, एक बार आप पीछे से दिखा दो।
हाँ, जो मेरा बुलगार्ड लगा हुआ है गाड़ी के अंदर, ये भी लूज़ हो गया था यहाँ से राइट साइड से, एंड दिक्कत बन रही थी ये साइलेंसर पे टच हो रहा था, तो इन्होंने उसको थोड़ा अप करके ढंग से फिट कर दिया।
अच्छा, तो साइलेंसर पे टच हो रहा था तो आवाज़ बहुत जा रही होगी कैबिन में।
आवाज़ बहुत आ रही थी, जैसे जब मैं थोड़ा रेव कर रहा था या गड्ढों में गाड़ी जा रही थी तो, तो वो बज रहा था एक दूसरे में, और वो ना टक टक आवाज़ करता था, वो भी इन्होंने ठीक करा दिया था। एक बार नहीं दो बार दिक्कत बनी थी। पहली बार एक्चुअली ना थोड़े नट ढीले रह गए थे, मैं फिर गया, उन्होंने फिर दिक्कत जो थी वो दूर कर दी।
हम्म।
पूरा टाइम लगा के मेरा काम ढंग से हुआ गया। तो जो जो मेरी modification थी उसका जो मेरा रहा है एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। अब मैं आना चाहूँगा जो सैड पार्ट है मेरी गाड़ी का, जो मुझे लगता था, जो मेरी modification का था, वो था इसके सीट कवर्स।
हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल,
क्योंकि जो इसके मैंने सीट कवर है ना, ये मैंने करोल बाग से लगवाए थे। मैं हाँ बट जो मेरा इसका रिस्पॉन्स रहा है ना सीट कवर्स का, वो इतना अच्छा नहीं रहा, क्योंकि जिस दिन मैंने सीट कवर्स लगवाए थे उसी दिन जिस दुकान से मैंने लगवाए थे, मैंने उनसे फ्लोरिंग करवाई थी अपनी गाड़ी की।
वो भी जान पहचान से।
तो जो फ्लोरिंग की फिनिशिंग है मैं आपको दिखा सकता हूँ, मुझे पसंद नहीं आई। अगर आप देखें तो ये देखिए मेरी गाड़ी का फ्लोर यहाँ पे आप दिखाएं, ये देखो ये बाहर आ रखा है, एंड ये देखो तो जो इसकी फिनिशिंग है,
हाँ बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं है, ये पूरा ऐसे।
हाँ तो वो मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी थी। प्लस जब मैंने ये फ्लोरिंग करवाई थी, हाँ
यहाँ से भी आप लोग देख सकते हो फ्लोरिंग कैसे कितने गंदे तरीके से मतलब हुई हुई है। और बाकी सीट कवर्स का भी आप लोग यहाँ पे रिस्पॉन्स देख सकते हैं, कितने रिंकल्स यहाँ पे आ गए हैं और जैसे ऐसे।
हाँ ये भी आप दिखा दो। वैसे ये बकेट फिटिंग वाले सीट कवर्स हैं, बट अभी तो छः महीने हुए हैं तो ये हाल है।
हम्म बकेट फिटिंग है और पीछे से इन्होंने बकेट करके नहीं दिए थे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और करोल बाग में I guess कोई भी ये करके नहीं देता है पीछे से बकेट फिटिंग, लेकिन अगर आप लोग स्काई कार से करवाते हैं तो I guess वो आपको करके दे देते हैं, राइट?
ये देख लो आप, ये फ्लोरिंग की क्वालिटी, हाँ उनके मैंने देखे थे, बट मेरे को थोड़े एक्सपेंसिव लग रहे थे, बट मुझे बाद में रियलाइज़ हुआ कि मेरा डिसीजन शायद बेटर हो सकता था, ज़्यादा पैसे देने वर्थ it रह सकते थे। अब इसमें दिक्कत क्या आई थी, जब मैंने सीट कवर्स इंस्टॉल करवाए थे तो मेरी गाड़ी का जो सेंटर कंसोल है उसके पीछे एक पार्ट है, छोटा सा पार्ट है, वो हुक है बेसिकली, वो अटैच हो जाता है, तो वो कंसोल को कंप्लीट करता है, आपको दिखा देता हूँ।
हाँ एक बार आप वो दिखाई दीजिए।
हाँ वो ये वाला पार्ट है, ये वाला जो ये पीछे जहाँ पे पॉकेट सी बनी हुई है ना, इस गाड़ी में एसी वेंट्स तो ऑफर करे जाते नहीं है, तो ये जो पार्ट है ना, ये पार्ट जब मैंने इसकी फ्लोरिंग इंस्टॉल करवाई थी और सीट कवर इंस्टॉल करवाए थे, ये पार्ट वहाँ की लेबर से टूट गया था।
हाँ ये वाला। हम्म
मतलब टूट क्या गया, इसका अंदर जो स्विच होता है ना, जो हुक टाइट हो जाता है, वो इनका स्विच टूट गया था, जिस वजह से मेरी गाड़ी का ये पार्ट लग ही नहीं रहा था। अब उन्होंने ना उस टाइम बड़ी जल्दी से छुपाने छुपाने के लिए करा, सर ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं, मैं एल्फी लगा देता हूँ और ठीक करता हूँ। बट ये चीज़ें मैंने उन्हें पकड़ पकड़ ली थी। फिर मैंने उनको सुनाया इस बारे में कि नई नई गाड़ी थी मेरी, दो तीन महीने भी नहीं हुए थे मैंने जब सीट कवर लगाया, एक महीने बाद ही लगवा लिए थे, एंड ये दिक्कत बन गई। तो मैंने उनको बताया, उन्होंने मतलब मेरे को कहा कि सर ये ऐसे ही है, आप एल्फी लगवा लो, फेविक्विक लगवा लो, हम इसको ठीक नहीं कर सकते, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। उन्होंने तो अपने हाथ खड़े कर दिए थे। फिर कुछ नहीं, मैंने इनसे वो मेरे को ये था कि एल्फी एल्फी लगवा के और कुछ ना ख़राब कर दे, स्विच ही ख़राब हो जाएगा पूरा, जो हुक्स होते हैं। तो मैंने पार्ट लिया एंड ऑब्वियसली मैंने उनको बहुत सुनाया। uh, मेरा तो मन भी नहीं था पैसे देने का, क्योंकि मैं जो काम करवाने जा रहा हूँ उसमें मेरी गाड़ी को डैमेज हो रहा है तो क्या ही फ़ायदा। तो फिर मैंने हाँ
क्योंकि लोगों का एक बहुत ही बड़ा कंसर्न रहता है जब भी वो लोग गाड़ी परचेज करते हैं तो आफ्टर हम्म
कि आफ्टर मार्केट काम कराते हैं ना कई लोग, हाँ जी, कई लोगों का काम यही होता, बात यही होती है कि हमें आफ्टर मार्केट काम नहीं कराना। जो डर उनका होता है, जो दिक्कतें आ सकती हैं, वही दिक्कतें मेरे साथ आई थी कि इसका वही जो उनको होता है कि हमारी फिट एंड फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी, चीज़ें टूट जाएंगी।
बिल्कुल।
तो मैं टूट गई। तो मेरा एक्सपीरियंस करोल बाग में
वही मतलब एक एक स्किल्ड लेबर और एक अनस्किल्ड लेबर में यही फ़र्क आ जाता है।
मेरे को, हाँ मेरे को ये बहुत दिक्कत रही उस टाइम पे।
क्योंकि जि, जिस जगह से I guess आपने modification करवाई थी वो जो है टाटा के एक्सपर्ट हैं बिल्कुल, और टाटा की काफ़ी वो गाड़ियाँ जो है कर चुके हैं, तो इसलिए उन्होंने तो आपको काम अच्छा करके दे दिया, लेकिन जहाँ भी करोल बाग से आपने करवाया वहाँ से आप सेटिस्फाइड नहीं थे।
हाँ हाँ मैं नाम नहीं लूँगा। हाँ हाँ देखो मैं सही बताऊं, जहाँ मैंने करोल बाग से कराया मैं उस दुकान का नाम नहीं ले रहा, जहाँ से मुझे काम अच्छा लगा मैंने उनका नाम आपको बता दिया है। करोल बाग में जिस दुकान से मैंने कराया था, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप वहाँ से काम मत कराओ, एक दुकान से आप पूरे एरिया को मत जज करो, लेकिन आपको बता रहा हूँ जहाँ आपको थोड़ा वर्क प्रोफेशनलिज्म दिखे, लेबर अच्छी दिखे, जो आपका काम करे और आपकी दिक्कतें अगर आए तो उसको हैंडल कर लेंगी।
बिल्कुल बिल्कुल। मतलब आप देख कर जाओ, स्पेशली अगर आप टाटा और महिंद्रा जैसी कार को ओन करते हो जिनको भाई खोलने वगैरह में इतनी दिक्कत आ जाती है लोगों को, तो एटलीस्ट उन्होंने पहले इन गाड़ियों का अगर काम किया हो लेबर ने, तो ही आप लोगों को मैं रेकमेंड करूंगा कि आपको उस पर्टिकुलर शॉप से करवाना चाहिए।
हाँ हम्म। अब जो मेरा कंसोल का पार्ट टूटा था, मैं वहाँ से उस पार्ट को ले आया था। अब जैसे तैसे मैंने उसको एक हफ़्ता चलाया, फिर एक हफ्ते बाद ही मेरी फर्स्ट सर्विस थी गाड़ी, नहीं हाँ जी फर्स्ट सर्विस थी मेरी गाड़ी की। तो मैंने क्या करा, उसको पार्ट को अपनी फर्स्ट सर्विस में ऑर्डर करवा लिया था टाटा से। अब ये पार्ट ऐसा पार्ट है जो किसी के भी काम नहीं आएगा, मतलब कोई मैन्युफैक्चरर सर्विस सेंटर इसको रखता नहीं है, क्योंकि वो एक कंसोल का पार्ट है, वो गाड़ी एक्सीडेंटल होगी तभी वो पार्ट आएगा, वरना नहीं आएगा। तो उन्होंने स्पेशली पुणे से प्लांट से मेरे लिए पार्ट मंगाया था, लगभग दो या तीन हफ्ते लगे थे एंड अराउंड टू हंड्रेड कुछ का मुझे कॉस्ट करा था। तो मैंने पूरा जेन्युइन टाटा से पार्ट मंगा के फिर इसको रीफिट करवाया।
बिल्कुल। तो ये था हमारा modification का रिव्यू, और आप लोग देख सकते हैं कि सिक्स मंथ्स के बाद भी अगर आप लोग यहाँ से काम करवाते हैं, अनस्किल्ड लेबर से मैं यही कहूँगा, रेकमेंड नहीं रहेगा मेरी तरफ से कि काम आप लोग उनसे करवाएं। जो लोग पहले टाटा पंच या फिर महिंद्रा वगैरह ऐसी गाड़ियाँ जो रहती हैं जिनको खोलने बंद करने में थोड़ी मतलब एक्सपर्टीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, तो आप उन्हीं शॉप से काम करवाएं। और आप लोग जैसा कि रिव्यू देख सकते हैं, कई शॉप्स पे अगर आप लोग जाते हैं अपनी गाड़ी को लेकर modification करवाने के बाद, तो उनकी जो आफ्टर सेल सर्विस रहती है ना, सही नहीं रहती, लेकिन यहाँ पे आपको अच्छी आफ्टर सेल सर्विस मिल, देखने को मिल जाती है। तो मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी कि आप एक ढंग की जगह से काम करवाएं जिन्होंने पहले से गाड़ी का, गा, जिन्होंने पहले से इन गाड़ियों का काम किया हो। तो thanks for watching the video. Hopefully आप लोगों के थोड़े बहुत डाउट्स क्लियर होंगे modification से रिलेटेड। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
फटाफट।